जय श्री हरि। बंधुओं, हम सब लोग जानते हैं कि जाति का प्रचलन पूर्व काल से ही हमारे भारत में रहा है। क्या इतिहास है उसका, कैसे रहा है, ये बात तो सभी लोग जानते हैं कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण हमारे शास्त्रों में बताए गए हैं। शास्त्रों में ये भी बताया है कि ये चार वर्ण यदि आपस में एक दूसरे से विवाह कर लें, अर्थात ब्राह्मण ब्राह्मण से ना करे, क्षत्रिय क्षत्रिय से ना करे, वैश्य वैश्य से ना करे, शूद्र शूद्र से ना कर कर एक दूसरे से कर लें, तो इनकी जो संतान होती है वो शुद्ध वर्ण की नहीं होती है। ऋषियों के लिए ये बात लागू नहीं होती, साधारण ब्राह्मणों के लिए, साधारण क्षत्रिय, वैश्य, शूद्रों आदि के लिए तो ये लागू अवश्य ही होती है। कुल मिलाकर ये निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत बात लागू होती है। जिन ऋषियों के में तपस्या का बल है वो अपने तपस्या के प्रभाव से च्युत जाति को भी ऊपर उठा सकते हैं, ये आप लोग जानते हैं। भगवान भी अपनी किसी की च्युत जाति हो उसे ऊपर उठा सकते हैं। जैसे ब्रह्मा जी ने विश्वामित्र जी को ऊपर उठाया, विश्वामित्र जी ने लाखों वर्ष, हजारों वर्ष तपस्या करके ब्राह्मण पदवी प्राप्त की, ब्राह्मण वर्ण प्राप्त किया और ब्रह्मा जी ने उसे प्रमाणित किया। ब्रह्मा जी ने ही आकर कहा ठीक है तुम ब्राह्मण हो गए, ब्रह्म ऋषि हो गए, राजऋषि नहीं ब्रह्म ऋषि हो गए। तो आज का विषय है जातियों का क्या इतिहास है, वर्ण संकर जातियों का। एक दूसरे से विवाह कर लें तो तीसरी जो जाति निकलती है वो कौन सी निकलती है, आइए बताते हैं आपको शास्त्र के माध्यम से। प्रथम है ब्राह्मणी स्त्री से यदि कोई क्षत्रिय पुरुष विवाह कर ले तो उसकी जो संतान होती है उसकी जाति होती है सूत। महाभारत में आपने सुना होगा सूत पुत्र, सूत जी ने कहा। तो ये जो जाति होती है ये सूत, ये क्षत्रिय पुरुष और ब्राह्मण स्त्री से हो-, होती है। सूत जाति के पुरुषों को जो शास्त्र में उल्लेख है वेद का अधिकार नहीं है, वेद के धर्मों के पालन करने का अधिकार और उन्हें श्रवण करने का अधिकार है, और पौराणिक रूप में तो सारे अधिकार प्राप्त हैं। ऐसा उल्लेख आता है सूत आदि जाति के विषय में औशनस संहिता श्लोक दो से आप देखेंगे। याज्ञवल्क्य स्मृति में इसका वर्णन आता है आचार अध्याय तिरानवेवा श्लोक, गरुड़ पुराण आचार कांड छियानवे अध्याय में इसका उल्लेख आता है।
दूसरी जाति, यदि क्षत्रिय पुरुष, यदि क्षत्रिय पुरुष चोरी से ब्राह्मण स्त्री से विवाह कर ले, चोरी से कैसे होता है? छुपा के, दूसरों को ना बता के आपस में विवाह कर लें, तो उससे जो संतान उत्पन्न होती है वो रथकार होती है। जिसने शास्त्र का अर्थ दिया है, अनुवाद किया है, उसने रथकार के ब्रैकेट में, कोष्ठक में ये लिख रखा है कि रथकार का तात्पर्य बढ़ई अथवा स्वर्णकार। तो रथकार से तात्पर्य जो रथ बनाते थे, बढ़ई भी हो सकते हैं। तो आजकल के बढ़ई लोग हो सकते हैं जो ब्राह्मण अपने को कहना, कहलाना पसंद करते हैं। इनका कार्य होता है शूद्र के धर्म का पालन करना। ये इतिहास बता रहा हूं मैं आपको, कैसे जाति चली, कैसे क्या हुआ। औशनस संहिता पांचवें अध्याय में इसका उल्लेख है, पांचवें श्लोक में इसका उल्लेख है। औशनस संहिता पांचवा श्लोक। ब्राह्मण कन्या से यदि कोई सूत जाति का द्विज, ब्राह्मण कन्या से यदि कोई सूत जाति का द्विज संतान उत्पन्न करे तो जो संतान होगी वो होगी वेणुक अर्थात वंड जाति की। औशनस संहिता चौथा श्लोक है। वेणुक क्या होता है? वेणुक क्या कार्य करेंगे फिर? वेणु का अर्थ होता है बंसी, तो वेणुक स्वाभाविक है, बांस बंसी से संबंधित कोई कार्य करते हों, होंगे। अगला आता है ब्राह्मण कन्या का यदि सूचक पुरुष से विवाह हो, ब्राह्मण कन्या का यदि सूचक पुरुष से विवाह हो, सूचक पुरुष कौन होता है? सूचक जाति कौन सी होती है? शूद्र कन्या हो और वैश्य पुरुष हो। अनुलोमज है ये। अनुलोमज समझते हैं? इतिहास के अनुसार, शास्त्र के अनुसार जो उच्च जाति का पुरुष निम्न जाति की स्त्री में संतान उत्पन्न करता है वो अनुलोमज, और जो निम्न जाति का पुरुष उच्च जाति में संतान उत्पन्न करता है वो प्रतिलोमज। तो शूद्र कन्या में वैश्य पुरुष से उत्पन्न को सूचक कहते हैं। सूचक पुरुष यदि ब्राह्मणी स्त्री से विवाह कर ले तो जो संतान होगी वो तक्षक जाति की होगी, और इनका कार्य होगा शिल्प का कार्य करना। शूद्र का भी कार्य शिल्प कार्य करना होता है। औषण संहिता तिरालीसवें श्लोक में इसका उल्लेख है। यदि ब्राह्मण कन्या वैश्य पुरुष से विवाह कर ले तो, तो जो जाति उत्पन्न होगी वो होगी मागध या भाट। और याज्ञवल्क्य जी के मत में वैदेहक, वैदेहिक नहीं वैदेहक, इनका कार्य होता है ब्राह्मणों या क्षत्रियों की विशेष रूप से स्तुति करना और इसके ना होने पर, इस आजीविका के ना मिलने पर वैश्यों की सेवा करना इनका कार्य होता है। औष्ण संहिता सातवें श्लोक में इसका उल्लेख है। तिरानवे श्लोक आचार अध्याय याज्ञवल्क्य स्मृति में इसका उल्लेख है। और आचार कांड गरुड़ पुराण में छियानवे अध्याय में इसका उल्लेख आता है। अच्छा ब्राह्मण कन्या यदि शूद्र पुरुष से विवाह कर ले या शूद्र पुरुष ब्राह्मण कन्या से विवाह कर ले तो जो संतान उत्पन्न होती है वो चांडाल होती है, चांडाल वर्ण की, चांडाल जाति की, जिसका कार्य होता है ग्राम की शुद्धि करना, मल आदि साफ कर, करना। और औष्ण संहिता आठवां श्लोक, तिरानवे आचार अध्याय याज्ञवल्क्य स्मृति और आचार कांड छियानवे अध्याय गरुड़ पुराण में इसका उल्लेख आता है। ब्राह्मण कन्या यदि आयोगव जाति, जुलाहा जाति, कोली जाति या कोरी जाति के पुरुष से विवाह कर ले, ये अब मुझे नहीं पता ये विराट कोहली वाली जाति है या नहीं, तो ये जाति होती कौन सी है? जो क्षत्रिय कन्या और वैश्य पुरुष से उत्पन्न होता है वो होता है आयोगव, जुलाहा, कोली या कोरी। ताम्रोपजीवी या ठठेरा उत्पन्न होता है यदि आयोगव, जुलाहा, कोली या कोरी पुरुष से ब्राह्मणी कन्या में संतान उत्पन्न हो तो उत्पन्न संतान ठठेरा होगी, ताम्रोपजीवी होगी। ठठेरा तांबे के बर्तन बनाना, ये सब ठठेरा आप जानते हैं। चौदहवां श्लोक औष्ण संहिता में इसका उल्लेख है। ब्राह्मण कन्या से यदि वैदेहिक पुरुष का विवाह हो जाए, वैदेहक नहीं, वैदेहिक, वैश्य कन्या व शूद्र पुरुष से जो उत्पन्न होता है वो वैदेहिक होता है, वैश्य कन्या और शूद्र पुरुष से। तो वैदेहिक पुरुष यदि ब्राह्मण कन्या से विवाह करे तो जो जाति उत्पन्न होगी वो होगी चर्मकार, चमार। चमड़े आदि का कार्य करना इनका आजीविका का साधन होता है। औष्ण संहिता इक्कीसवें श्लोक में इसका वर्णन है। ये हमने आपको आज जो जातियां बताई हैं, ये बताई हैं ब्राह्मण से जो जाति उत्पन्न हुई है, ब्राह्मण की स्त्री से, दूसरे पर पुरुष से। अब लोगों ने जो इतिहास, ये इतिहास है, ऐसा ऐसा हुआ है, चाहे वो ब्राह्मणों ने किया हो कि नियम ऐसा बनाया हो, चाहे वो शूद्रों ने स्वयं बनाया हो, चाहे वो ब्रह्मा जी ने बना के भेजा हो, चाहे भगवान ने बना के भेजा हो, नियम यही था।
अब लोगों ने इसको ऐसे लिया कि सभी लोग शूद्र हो गए, सब लोग बहुत बुरे हो गए। ये बुराई का अर्थ इस चीज से नहीं है कि वो पैदा ही ऐसा हुआ है निकृष्ट। यहाँ भी आचार की बात है। भगवान ने निर्धारित कर दिया ब्राह्मण पुरुष और ब्राह्मण स्त्री ही विवाह करेंगे, ये दोनों ही विवाह करेंगे, ये दोनों विवाह करेंगे, ये दोनों विवाह करेंगे। तीसरा कोई बीच में आया तब दोष आया, तब जाति से च्युत हुए। तो वास्तव में देखा जाए तो चमार, चर्मकार, ताम्रोपजीवी अर्थात ठठेरा, सूत, ये सब कहाँ से उत्पन्न हुए? ये ब्राह्मण माता की तो संतानें हैं और आप लोग इनको लेकर लड़ते हैं। शास्त्र बस इतना कहता है इनके अनुसार आचरण करो, ऐसा इतिहास कहता है, मैं नहीं कह रहा। मैं आपको ऐसी कोई शिक्षा नहीं दे रहा कि आप ऐसा छूत, जात पात, ऊंच नीच मानो। ये तो इतिहास के ऊपर चलचित्र बना है, ये इतिहास है। तो किसी को कोई भ्रमित ना करे कि शूद्र वही है जो मली मल उठाता है। शूद्र का कार्य तो मात्र शिल्प का होता है, अपने से तीन वर्णों की सेवा करने का कार्य होता है। जो मल मूत्र आदि उठाते हैं वो तो मात्र चांडाल होता है, जो चमड़ा बनाते हैं वो तो मात्र चर्मकार होते हैं। तो ऐसा कह देना कि सारे ही एस सी एस टी शूद्र ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य को छोड़कर सब, उनका कार्य झाड़ू लगाना ही था, पोछा लगाना ही था, मल उठाना ही था, ऐसा कुछ नहीं है। जो इतिहास था आपको बता दिया किसका क्या कार्य था, निर्धारित था इतिहास के अनुसार, जिसने भी किया हो भले ही वो निर्धारण, वो कानून जिसने भी बनाया हो। तो ये ब्राह्मण स्त्री से जो संतान होती हैं वो उल्लेख आपको कर दिया। अगली चलचित्र में क्षत्रिय स्त्री से विवाह के विषय में बात करेंगे। धन्यवाद। जय श्री हरि।